कश्मीर को कन्याकुमारी से जोड़ने के लिए रेल मार्ग के काम पर जबरदस्त तरीके से काम किया जा रहा है। यहाँ पर जो स्ट्रक्चर हम आपको दिखा रहे हैं वो है एक अनूठा पुल। यह अनूठा इसलिए है क्योंकि यह देश का पहला केबल आधारित रेलवे पुल है। इस पुल का विस्तार 290 मीटर तक है, यानी लंबाई 290 मीटर है। जब यह बनकर तैयार हो जाएगा तो छियानबे बड़े बड़े रस्से यानी केबल इसके वजन को संभालेंगे। यहाँ पर जो आप उल्टा वाई देख रहे हैं, इसकी ऊंचाई एक सौ तिरानबे मीटर है। अब यह पुल आकार लेने लगा है। इस पुल की एक और खासियत है, वह है इसका इटालियन डिजाइन। इसको इटली की कंपनी ने डिजाइन किया है। अंजी खड्ड यानी अंजी नदी पर बन रहा यह पुल नदी के तल से 331 मीटर की अधिकतम ऊंचाई तक जाएगा। यहाँ पर रात दिन काम किया जा रहा है। ये हिमालय पर्वत की वो जगह है जहाँ पर अक्सर भूकंप के झटके आते रहते हैं, लिहाजा जो स्ट्रक्चर बनाया जा रहा है वो जबरदस्त बनाया जा रहा है। साथ ही साथ इस इलाके में बिछाई जा रही रेलवे लाइन की एक और खासियत है, इसका ज्यादातर हिस्सा सुरंग के अंदर से होकर जा रहा है। Katra-Banihal रेल परियोजना पर रेल मंत्रालय का पूरा फोकस है। दरअसल कटरा से बनिहाल के बीच में 111 किलोमीटर लंबे रास्ते पर लगातार काम किया जा रहा है। उत्तर रेलवे के महाप्रबंधक आशुतोष गंगल इन दिनों इस रेल परियोजना के काम को देखने के लिए जम्मू कश्मीर पहुंचे हुए हैं। इस रेल परियोजना के काम को पूरा करने के लिए उत्तर रेलवे, कोंकण रेलवे और दूसरी कई सरकारी और निजी कंपनियां मिलकर काम कर रही हैं। उत्तर रेलवे के महाप्रबंधक ने इन सभी एजेंसियों के अधिकारियों के साथ निरीक्षण का काम देखा और साथ ही साथ निर्माण कार्य की समीक्षा की। उन्होंने इस महत्वाकांक्षी राष्ट्रीय परियोजना को जल्द से जल्द पूरा करने पर बल दिया। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि किस तरीके से रेलवे के अधिकारी सुरंग के अंदर का काम देख रहे हैं कि आखिरकार यहाँ काम कैसे हो रहा है। हम आपको बता दें कि महाप्रबंधक आशुतोष ने 16 फरवरी को रियासी जिले में रेल परियोजना के लिए बनाई जा रही सुरंगों और पुल का निरीक्षण किया। महाप्रबंधक ने अंजी ब्रिज के साथ साथ रेल टनल 13 और 14 का भी दौरा किया। दरअसल भारत सरकार श्रीनगर को जल्द से जल्द रेल मार्ग के जरिए देश के बाकी हिस्सों से जोड़ने के काम को जल्द से जल्द पूरा करना चाहती है, क्योंकि यह परियोजना अपने तय लक्ष्य के मुकाबले काफी देरी से चल रही है। पहले यह माना जा रहा था कि इस रेल परियोजना का काम 2022 तक पूरा हो जाएगा, लेकिन मौजूदा परिस्थितियों में ऐसा नहीं लग रहा है। अब रेलवे की पूरी कोशिश है कि इस परियोजना को वर्ष 2023 तक पूरा कर लिया जाए।
इस परियोजना की जो सबसे बड़ी चुनौती है, वो चुनौती है हिमालय। और हिमालय का यह इलाका जबरदस्त तरीके से उथल पुथल वाला है। यहाँ पर 111 किलोमीटर लंबे रेल मार्ग का एक बड़ा हिस्सा रेल सुरंगों के अंदर से होकर जाता है। 111 किलोमीटर में से छियानबे किलोमीटर का हिस्सा रेल सुरंगों से होकर जा रहा है। लिहाजा जगह जगह यहाँ पर सुरंगें बनाई जा रही हैं और हिमालय का यह क्षेत्र पीर पंजाल पर्वतमाला का क्षेत्र है। इस पर्वतमाला में जिस तरीके से जबरदस्त तरीके से जमीनी उथल पुथल होती है, उसकी वजह से इस परियोजना के लिए जबरदस्त काम करना जरूरी है। लिहाजा एक एक पहलू पर ध्यान दिया जाता है। साथ ही साथ यहाँ पर जो कंस्ट्रक्शन किया जा रहा है उसको वर्ल्ड क्लास रखने की जरूरत है। लिहाजा हर कदम फूंक फूंक कर रखा जा रहा है। साथ ही साथ यहाँ पर जो काम किया जाता है उसमें सबसे बड़ी बाधा मौसम है, क्योंकि साल का एक बड़ा हिस्सा हम कह सकते हैं इस इलाके में जबरदस्त तरीके से बारिश और बर्फबारी की चपेट में रहता है। लिहाजा यहाँ पर काम करने के लिए साल का एक छोटा सा हिस्सा मिलता है। कई सुरंगों में जब उनकी खुदाई की गई तो वहां पर जबरदस्त तरीके से पानी का बहाव रहा। लिहाजा उस पानी के बहाव को रोकने के लिए अलग-अलग तकनीक का इस्तेमाल किया गया, उसके बाद ही उस सुरंग को आगे बढ़ाया जा सका। लेकिन अब यहाँ पर देखा जा सकता है कि रेल परियोजना का काम काफी तेजी से बढ़ रहा है। कई जगहों पर लंबी लंबी सुरंगों का काम पूरा कर लिया गया है। इस परियोजना में देश की सबसे लंबी रेल सुरंग बन रही है, जो पीर पंजाल की टनल को भी पछाड़ रही है। उस सबसे लंबी रेल टनल को खोदने का भी काम पूरा कर लिया गया है। आने वाले दिनों में इस रेल परियोजना में तमाम चीजें आपको देखने को मिलेंगी। देश का पहला केबल आधारित पुल इस परियोजना में आपको देखने को मिलेगा। तो दूसरी तरफ अगर हम देखें तो चेनाब का जो पुल है वो अपने आप में अनूठा है। दुनिया का सबसे ऊंचा आर्च ब्रिज कहा जा रहा है, वो भी इसी रेल परियोजना में है। यहाँ पर काम को गति देने के लिए पूरी कोशिश की जा रही है। यहाँ पर जो दृश्य आप देख रहे हैं वो एक सुरंग के अंदर का है। यहाँ पर छह किलोमीटर से लंबी कई सुरंगें हैं। पांच से छह किलोमीटर से लंबी जब भी कोई सुरंग होती है तो उसमें एस्केप टनल बनाना जरूरी होता है। यानी जो सुरंग की लंबाई है उसकी लंबाई के बराबर ही एक दूसरी सुरंग साथ-साथ चलती है। जब लंबी सुरंग के साथ-साथ दूसरी सुरंग चलती है तो काम अपने आप में जोखिम भरा हो जाता है, लेकिन साथ ही साथ इसमें वक्त ज्यादा लगता है। और वक्त ज्यादा लगने के पीछे जो वजह है वो वजह यहाँ की जियोलॉजी है। यानी यहाँ की चट्टानों की अगर हम बात करें तो यहाँ की चट्टानें उतनी ज़्यादा मजबूत नहीं है कि इसमें सुरंग आसानी से खोदी जा सके। लिहाजा हर लिहाज से हम कह सकते हैं कि सुरंग को मजबूत करना पड़ता है और उसके बाद ही इसमें आगे बढ़ा जाता है। लेकिन अब रेलवे के अधिकारियों का कहना है कि पूरी की पूरी परियोजना का काम काफी तेजी से आगे बढ़ा है, लिहाजा तय समय के भीतर इसको पूरा कर लिया जाएगा।